Hello everyone, welcome to Beyond Classes. General knowledge with special reference to Jammu and Kashmir Union Territory को कंटिन्यू करते हुए आज हम उसका नेक्स्ट टॉपिक जो है economy of Jammu and Kashmir Union Territory, उसका पहला पार्ट पढ़ेंगे। इसके अलावा भी हमने आपके सिलेबस के बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया हुआ है जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, और जो टॉपिक्स बचे हुए हैं वो जल्दी हम फ्यूचर में कवर करेंगे। वीडियो के एंड पे आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलने वाले हैं जिनको पढ़ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, और आपको mcqs भी मिलेंगे जो आपको प्रैक्टिस करने के काम आएंगे। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम कोई आपके लिए ऐसी ही यूज़फुल वीडियो अपलोड करें आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और वो वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम इकोनॉमी और इकोनॉमिक्स में क्या डिफरेंस है, क्योंकि जब तक हमें टर्म्स की असली मीनिंग ना पता हो, उनके बीच में डिफरेंस ना पता हो, तो समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो अगर हम इकोनॉमिक्स की बात करें, इकोनॉमिक्स जो है वो हमें पता है कि ब्रांच ऑफ नॉलेज है, एक डिसिप्लिन है, या जिसको हम सब्जेक्ट बोलेंगे, जिसको पढ़ा जाता है। और जो सब्जेक्ट किससे कंसर्न्ड है, किससे रिलेटेड है, उसमें क्या पढ़ा जाता है कि किसी एक पर्टिकुलर जगह में जो प्रोडक्शन होती है, चीज़ों को प्रोड्यूस किया जाता है, वो कैसे होना चाहिए, कंजप्शन जो होती है वो कैसे होनी चाहिए, और ट्रांसफर ऑफ वेल्थ मतलब प्रोडक्शन और कंजप्शन से, कंजप्शन मतलब चीज़ों को इस्तेमाल करना जो प्रोड्यूस की गई हैं, उनसे जो ट्रांसफर ऑफ वेल्थ हुआ है वो कैसे होता है, कैसे होना चाहिए, ये हम इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं। और जो इकोनॉमिक्स होती है उसका कोर जो सब्जेक्ट मैटर होता है, असली जो चीज़ हमने पढ़नी होती है उसमें वो क्या होता है कि how societies use scarce resources to produce valuable goods and distribute them among different people. मतलब क्या है कि कोई एक पर्टिकुलर सोसाइटी जो उसके रिसोर्सेज हैं, रिसोर्सेज जो होते हैं वो स्केर्स होते हैं, रिसोर्सेज की कमी होती है, पैसा जो है उसकी कमी है, जितनी आपकी डिमांड है उतना पैसा आपके पास नहीं है, जितना पेट्रोल की डिमांड है उतना पेट्रोल दुनिया में नहीं है, है ना। रिसोर्सेज जो होते हैं वो स्केर्स होते हैं, कमी होती है। तो उन रिसोर्सेज को कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, उन रिसोर्सेज को कैसे यूटिलाइज करना चाहिए ताकि हमें बेस्ट रिजल्ट मिले। मतलब क्या है, कम से कम रिसोर्सेज को इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट हम प्रोड्यूस करें, वैल्यूएबल गुड्स प्रोड्यूस करें और उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करें, ये पढ़ाया जाता है इकोनॉमिक्स में। लेकिन आपने यहां तक देखा होगा कि इकोनॉमिक्स जो है वो अभी तक थियोरेटिकल बात ही कर रहा है, है ना। यहाँ पे हम सिर्फ पढ़ रहे हैं कि क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। लेकिन जब आप किसी जगह की, किसी सर्टेन रीजन की इकोनॉमी देखेंगे, मतलब उसमें इकोनॉमी के हालात क्या हैं, उसमें प्रोडक्शन कैसे हो रही है, उस जगह पे कंजप्शन कैसे हो रही है, उस जगह पे ट्रांसफर ऑफ वेल्थ कैसे हो रहा है, उसको बोलेंगे हम इकोनॉमी। समझ आ रही है आपको? Economy is economics at play. मतलब जो इकोनॉमिक्स है, जो थियोरेटिकल है, उसका काउंटर पार्ट जो प्रैक्टिकल है वो है इकोनॉमी। समझ आया?
इकोनॉमिक्स में क्या किया जाता है कि हमें पता है बहुत सी थ्योरीज, हज़ारों थ्योरीज, हज़ारों लॉज हैं मार्केट के बारे में, कंजप्शन के बारे में, डिमांड के बारे में, है ना। लेकिन इकोनॉमी जो है वो ये थ्योरीज नहीं है बल्कि रियल पिक्चर है। एक्चुअल में क्या हो रहा है किसी एक पर्टिकुलर जगह पे वो हमें बताती है। और उन थ्योरीज को जब इस्तेमाल किया जाएगा उस पर्टिकुलर जगह पे तो उन थ्योरीज से निकला क्या, क्या रिजल्ट आया, वो हमें बताया जाता है इकोनॉमी में। समझ आ रही है आपको? तो इकोनॉमी मतलब क्या होता है, देखो यहां पे लिखा हुआ है कि economy state of country or region in terms of production, consumption of goods and services and supply of money. मतलब एक्चुअल में किसी एक कंट्री, किसी एक स्टेट की हालात क्या है। यहां पे स्टेट का मतलब जो है स्टेट ऑफ ए कंट्री मतलब हालात, हालात क्या हैं उस जगह की प्रोडक्शन के, कैसे प्रोडक्शन हो रही है, कितनी प्रोडक्शन हो रही है, कंजप्शन, उन चीजों को कितना इस्तेमाल किया जा रहा है, क्या लोगों के पास इतना पैसा है कि वो जो प्रोड्यूस हुआ है उसको खरीद पाएं, क्या उनके पास सरप्लस पैसा है, सेविंग्स कितनी है, और जो पैसा है उसकी सप्लाई कैसे हो रही है, है ना, लोन कितना मिल रहा है लोगों को, क्या लोन की कमी तो नहीं है, कितनी सैलरी है वगैरह। सारी ये जो चीज़ें होती हैं ये प्रैक्टिकल में आती हैं और ये हम प्रैक्टिकली देखते हैं किसी एक रीजन का, जिसको बोला जाता है इकोनॉमी। समझ आ रही है आपको? जैसे हम इंडिया की इकोनॉमी की बात करें तो इंडिया की इकोनॉमी की जब हम बात करेंगे तो हम इकोनॉमी में क्या पढ़ते हैं? इकोनॉमी में हम यही पढ़ते हैं ना कि जीडीपी मतलब जो इंडिया की इनकम है वो कहाँ पहुंची, एम्प्लॉयमेंट वो कितनी है, प्रोडक्शन कितनी हो रही है, कंजप्शन कितनी हो रही है, है ना। तो ये होता है practical aspect of economics. Economics जो है वो थियोरेटिकल है, इकोनॉमी जो उसका काउंटर पार्ट है प्रैक्टिकल काउंटर पार्ट। समझ आ रही है आपको? इकोनॉमी में हम एक्चुअल पिक्चर देखते हैं, इकोनॉमिक्स में हम सपने देखते हैं कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ये थ्योरीज इंप्लीमेंट करो, वो थ्योरी इंप्लीमेंट करो। लेकिन इकोनॉमी जो होती है वो असलियत होती है। समझ आ गया? क्लियर हो गया? तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक बात मैं आपको जल्दी से बताना चाहूँगा कि अगर आपको हमारे वीडियोस का कंटेंट पसंद आता है और आप ये कंटेंट पीडीएफ फॉर्मेट में लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। सिर्फ थ्री फिफ्टी नाइन रुपीज़ की छोटी सी कंट्रीब्यूशन करके आज तक जितनी भी हमने वीडियोस बनाई हैं और जितनी भी आगे एग्जाम तक बनाएंगे उन सारी वीडियोस का कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। ओके, तो अब हम इकोनॉमी के एंगल से Jammu and Kashmir Union Territory का थोड़ा सा ओवरव्यू लेते हैं। जो jammu and kashmir की Union Territory है या जो jammu and kashmir की स्टेट हुआ करती थी पहले, हमें पता है उसकी खुद की कल्चरल आइडेंटिटी है, खुद की लैंग्वेजेस हैं, कुजीन है, आर्ट है, कल्चर है और इकोनॉमी के खुद के साधन भी बहुत से हैं, जिससे economy of jammu and kashmir पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है।
उसके बाद अगर हम ज्योग्राफिकली देखें तो Jammu and Kashmir Union Territory जो है उसकी जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो सिर्फ एक कंट्री से मिलती है जो है पाकिस्तान। जो jammu and kashmir की स्टेट हुआ करती थी उसकी बाउंड्रीज तीन कंट्री से मिलती थी। तब लद्दाख भी jammu and kashmir में ही आता था, तो तब अफगानिस्तान, पाकिस्तान और चाइना के साथ jammu and kashmir स्टेट की बाउंड्री मिलती थी। लेकिन यूटी की सिर्फ जो jammu and kashmir UT है उसकी सिर्फ पाकिस्तान से मिलती है। आप यहां पे देख सकते हैं यह है पाकिस्तान का एरिया, ठीक है। और नेशनल बाउंड्री जो है वो तीन स्टेट या Union Territory से मिलती है। एक है लद्दाख, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो नॉर्थ ईस्ट में है, उसके बाद यहाँ पे पंजाब और हिमाचल प्रदेश जो दोनों साउथ ईस्ट में है। जो jammu and kashmir है उसका मेजॉरिटी ऑफ एरिया जो है वो हिली टेरेन है, except southern part of Jammu division, बाकी सारा जो मेजॉरिटी ऑफ एरिया है वो हिली है, है ना, जिसकी वजह से इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है उसमें कमी आती है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो रुक जाती है हिली टेरेन की वजह से। लेकिन jammu and kashmir की जो लैंड है वो काफ़ी फर्टाइल है और हमें पता है कि वाटर रिसोर्सेज की भी कोई कमी नहीं है, बहुत सी लेक्स हैं, बहुत से दरिया हैं, है ना। और jammu and kashmir जो है उसमें फॉरेस्ट रिसोर्सेज जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। जो अभी प्रेजेंट जो Jammu and Kashmir Union Territory है, जो एरिया इंडिया के पास है, उसका लगभग 50% जो है वो फॉरेस्ट कवर से ढका हुआ है। और Jammu and Kashmir Union Territory में आपको मिनरल रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा मिलेंगे। आपको कोल भी मिलेगा, lignite, copper, lead, zinc, cobalt, limestone, bauxite, borax और प्रीशियस स्टोन मिलेंगी, जैसे सैफायर वगैरह किश्तवाड़ में मिलती हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ की कमी है, वो क्या है? आयरन ओर। आयरन ओर की Jammu and Kashmir Union Territory में बहुत ज़्यादा कमी है, जिसकी वजह से jammu and kashmir में जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है वो भी रुक जाती है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल होता है। और वैसे भी हमें पता ही है कि economic growth of Jammu and Kashmir erratic रही है, कभी ज़्यादा कभी कम, कभी माइनस में भी चली गई। उसकी एक और वजह क्या है, वो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। और इसी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए क्या किया गया कि jammu and kashmir की जो स्टेट हुआ करती थी उसको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, दो यूटीज़ में डिवाइड किया गया, jammu and kashmir और लद्दाख में। कब? सबको पता है, अगस्त 2019 में। और उसका एक रीज़न बताया गया ये कि लैक ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, मतलब jammu and kashmir में लैक ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट है तो हम इसको अलग-अलग करेंगे, इसकी वजह से मिलिटेंसी भी खत्म हो जाएगी, उसकी वजह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी, इंडस्ट्रीज लाई जाएंगी, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। उसके बाद अगर हम jammu and kashmir की जीडीपी की बात करें, जिसको हम बोलते हैं GSDP, मतलब ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। यहाँ पे GSDP में स्टेट्स की जीडीपी भी आती है, यूटीज की जीडीपी भी आती है। ऐसा कोई नहीं है GUTDP, ग्रॉस UT डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ऐसा कोई टर्म नहीं है। GSDP, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो उसमें यूटीज भी आती हैं।
तो अगर हम देखें जो जीडीपी है UT of Jammu and Kashmir में, उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसकी आती है? सर्विस सेक्टर की। सर्विस सेक्टर मतलब जिसको टर्शरी सेक्टर भी बोला जाता है, जिसमें सर्विसेज आती है, बैंकिंग आता है, टूरिज्म आता है, होटल सर्विसेज आती है वगैरह वगैरह जो सर्विसेज आती है उसका सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है UT of Jammu and Kashmir में इसी का, वो लगभग सिक्सटी परसेंट के आसपास है। लेकिन एग्रीकल्चर जो है वो मेजॉरिटी ऑफ लोगों को जो है वो सपोर्ट करता है, मतलब एम्प्लॉयमेंट जो है वो लगभग सेवेंटी परसेंट जो पूरी यूटी की पॉपुलेशन है उसको एम्प्लॉयमेंट जो है वो एग्रीकल्चर ही देता है। समझ आ रही है? जीडीपी में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन सर्विस सेक्टर की, लेकिन एम्प्लॉयमेंट सपोर्ट सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर से। इंडस्ट्री जो है, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर होता है जिसको सेकेंडरी सेक्टर बोलते हैं, वो जो है वो दूसरे नंबर का कंट्रीब्यूटर है और वो लगभग 25 परसेंट के आसपास कंट्रीब्यूट करता है GDP of Jammu and Kashmir में। लेकिन सबसे कम कंट्रीब्यूशन किसकी होती है? एग्रीकल्चर की। 15 परसेंट के आसपास जो है वो एग्रीकल्चर जो है वो कंट्रीब्यूट करता है jammu and kashmir की जीडीपी में, लेकिन सपोर्ट सबसे ज्यादा लोगों को यही करता है। जैसे इंडिया पूरे का हाल है वही jammu and kashmir का भी हाल है। एम्प्लॉयमेंट तो ज्यादा देता है लेकिन जीडीपी में कम इसका कंट्रीब्यूशन होता है। टूरिज्म जो है, टूरिज्म सेक्टर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता भी आया है और कर भी सकता है, इससे भी ज्यादा पोटेंशियल है। अगर अच्छी Schemes लाई जाएं और टूरिज्म को डेवलप किया जाए तो इससे क्या हो सकता है कि एम्प्लॉयमेंट का पोटेंशियल बहुत ज्यादा है इसमें। यहां तक कि जो अनस्किल्ड मैन पावर है उसको भी एम्प्लॉयमेंट मिल सकती है अच्छी तरह टूरिज्म सेक्टर में अगर इसको और उभारा जाए। तो अब जब एम्प्लॉयमेंट की बात हो ही रही है तो हमें पता है कि जो एक centre for monitoring Indian economy है, उन्होंने रिपोर्ट निकाली थी अक्टूबर 2021 में। उसके हिसाब से जो jammu and kashmir का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो बहुत ज्यादा खराब है। आप देखिए 22.2 परसेंट जो लेबर फोर्स है वो अनएम्प्लॉयड है। ये पूरे इंडिया का सबसे खराब अनएम्प्लॉयमेंट रेट रहा है, ठीक है। लेकिन एनएसओ के रिपोर्ट के हिसाब से जो minister of state home affairs ने स्टेटमेंट दी थी पार्लियामेंट में, उनके हिसाब से जो एनएसओ की रिपोर्ट है, पीरियोडिक जो सर्वे आता है, उसके हिसाब से 2017 जुलाई 2017 से लेके जून 2020 तक जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट रहा है jammu and kashmir का वो फ्लक्चुएट हुआ है बिटवीन 5.1 परसेंट टू 6.7 परसेंट। अब ये मिनिस्टर ने बयान दिया है कि एनएसओ के रिपोर्ट के हिसाब से ऐसा हुआ है और जो ये centre for monitoring Indian economy है उसके हिसाब से 22.2 परसेंट है। समझ आ रही है आपको? दूसरा मसला लेकिन यहां पे यह भी है कि एनएसओ ने जो पीरियोडिक सर्वे निकाला था कुछ देर पहले, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, उन्होंने खुद कहा है कि jammu and kashmir का जो एम्प्लॉयमेंट रेट है वो 17 परसेंट है, 17 पॉइंट कुछ परसेंट। कहने का मतलब यह है कि jammu and kashmir की अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो काफी हालात उसके खराब हैं। तो चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं और jammu and kashmir की GSDP के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे।
तो अब हम GSDP को थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे और Jammu and Kashmir UT के GSDP को भी देखेंगे। तो GSDP क्या होता है? GSDP की full form obviously gross state domestic product है। जैसे एक कंट्री का जीडीपी होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, वैसे ही स्टेट या यूटीज का GSDP होता है। तो ये होता क्या है? Total value of goods and services produced during any financial year within the geographical boundaries of state और यूटी। मतलब किसी एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर क्या होता है? कैलेंडर ईयर जो होता है वो 1 जनवरी को स्टार्ट होता है, 31 दिसंबर को खत्म होता है। फाइनेंशियल ईयर क्या होता है? वो एक कैलेंडर ईयर के 1 अप्रैल से स्टार्ट हो जाता है और अगले कैलेंडर ईयर के 31 मार्च को खत्म हो जाता है। जैसे अभी कौन सा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है? अभी फाइनेंशियल ईयर जो चल रहा है वो है 2021 2022 वाला, ठीक है। तो किसी एक फाइनेंशियल ईयर में जितनी भी गुड्स या सर्विसेज प्रोड्यूस की जाती हैं जियोग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर स्टेट या यूटी की, उनको जब ऐड किया जाएगा, उनकी वैल्यू को ऐड किया जाएगा, उसको बोला जाएगा GSDP. यहां पे यह ख्याल रखना है कि वो गुड्स जो है वो प्रोड्यूस कोई भी करे, वो उस स्टेट या यूटी का सिटीजन करे या बाहर से आके कोई करे, वो मैटर नहीं करता। बस उसकी जियोग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर जो भी चीजें प्रोड्यूस होती हैं, सर्विसेज प्रोड्यूस होती हैं, उनको ऐड किया जाता है और उस जो टोटल आता है उसको बोला जाता है GSDP. समझ आ रही है? GSDP को स्टेट इनकम भी बोला जाता है और ऑब्वियसली ये मॉनेटरी टर्म्स में ही एस्टिमेट किया जाता है या कैलकुलेट किया जाता है, मतलब पैसों में ही, है ना। रुपीज में हो सकता है, इंडिया की बात करें या बाकी जो रुपीज में जिनकी करेंसी है डॉलर्स में हो सकता है, किसी में भी हो सकता है, लेकिन होता मॉनेटरी टर्म्स में ही है। और ये इंपॉर्टेंट होता है पर कैपिटा इनकम निकालने के लिए भी, क्योंकि इसी से पर कैपिटा इनकम निकाली जाती है। जो एवरेज इनकम होती है किसी एक पर्टिकुलर जगह की, उसकी जो सिटीजन्स हैं उनकी जो एवरेज इनकम होती है उसको बोला जाता है पर कैपिटा इनकम। और GSDP हमें किस काम आती है? ये आती है इकोनॉमिकल प्रॉस्पेरिटी जो होती है किसी स्टेट या यूटी की, उसको भी देखने के लिए, मतलब कि कितनी अमीर स्टेट है, कितनी गरीब स्टेट है, कैसी स्टेट है, है ना, वो देखने के लिए भी हमें इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी देखने के लिए भी हमें GSDP लगता है। उसके बाद और एक इंडिकेटर है, वो क्या होता है? ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडेड। ये जो एक पैरामीटर है ये हमें क्या बताता है कि किस सेक्टर की कितनी कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में। जैसे हमने पीछे पढ़ा एग्रीकल्चर की कितनी कंट्रीब्यूशन होती है Jammu and Kashmir की जीडीपी में, लगभग 15%, है ना। वैसे ही इंडस्ट्री या सेकेंडरी सेक्टर जो है उसकी कितनी होती है, लगभग 25% के आसपास। तो इसको बोला जाता है कि सेक्टर के हिसाब से कितनी जो कंट्रीब्यूशन होती है जीडीपी में, वो कैसे देखा जाता है, GSVA, मतलब ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडेड।
ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो अब हम देखेंगे gross state domestic product of Jammu and Kashmir union territory. लेकिन यहां पे मैं एक बात क्लियर कर दूं कि डेटा में बहुत ज्यादा डिस्क्रिपेंसी है। हमें सबसे रिलायबल जो सोर्स होता है जीडीपी देखने का वो होता है जम्मू कश्मीर का जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स है उसकी रिपोर्ट, लेकिन 2019 के बाद उनकी कोई रिपोर्ट आई ही नहीं है, तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। तो इसलिए मैंने ये जो डेटा है ये लिया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो हैंडबुक ऑफ स्टैटिस्टिक्स और इंडियन स्टेट्स है उससे लिया हुआ है। ठीक है, तो इसमें और बाकी जो डेटा आपको किसी और सोर्स से मिलेगा उसमें काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिपेंसी आती है, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आता है। उसकी वजह बहुत सी हैं, उनके मेजरमेंट की टेक्निक्स डिफरेंट हो सकती हैं, उनके डेटा कलेक्शन की टेक्निक्स डिफरेंट हो सकती है, है ना, तो बहुत सी प्रॉब्लम आती है। तो ये जो जो मैं आपको ये डेटा बता रहा हूँ ये आप समझ लीजिए एक रिप्रेजेंटेटिव डेटा है, है तो आरबीआई का, लेकिन अगर हम जम्मू एंड कश्मीर का खुद का डेटा देखें तो वो डिफरेंट ही हो जाता है, तो थोड़ा परेशानी इसमें है। ठीक, तो ये आप एक रिप्रेजेंटेटिव डेटा की तरह ले सकते हैं। तो हम देखेंगे अगर gross state domestic product, gross state domestic product जो है वो हम दो तरीकों से कैलकुलेट करते हैं। एक होता है कांस्टेंट प्राइस के बेसिस पे, एक होता है करंट प्राइस के बेसिस पे। कांस्टेंट प्राइस का मतलब क्या है कि कोई बेस ईयर लिया होता है उसी की प्राइस के हिसाब से हर एक चीज की वैल्यू निकाली जाती है। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर हमने आज एक 2021 चल रहा है, इसमें हमने एक चॉकलेट प्रोड्यूस किया, ठीक है, जब हमने ये चॉकलेट प्रोड्यूस किया तो अगर हम कांस्टेंट प्राइसेस पे जो हैं वो जीडीपी निकाल रहे हैं तो आज की जो प्राइस है उस चॉकलेट की वो नहीं देखी जाएगी, बल्कि अगर बेस ईयर देखो यहां पे है 2011-12 है ना, तो उसकी प्राइस देखी जाएगी। समझ आ रही है आपको? अगर आज वो चॉकलेट 20 रुपए का है और 2011-12 में वो चॉकलेट 10 रुपए का था तो 10 रुपए ही उसकी वैल्यू ली जाएगी। ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है कि कंसिस्टेंसी रहती है, ठीक है, इन्फ्लेशन का इफेक्ट इसमें नहीं आता है, तो उसकी वजह से कंसिस्टेंसी रहती है। दूसरा तरीका है करंट प्राइसेस। अब ऑब्वियसली करंट प्राइसेस का आपको आइडिया मिल गया होगा कि करंट प्राइसेस का क्या मतलब है कि जब इन्फ्लेशन को एडजस्ट किया जाए, ठीक, और जो करंट प्राइस है, आज की प्राइस है, उसी हिसाब से हर एक चीज की वैल्यू देखी जाए, उसको बोलेंगे करंट प्राइस पे GSDP निकालना। सिंपल है, समझ आया ये? तो अब यहां पे जो ये फिगर्स हैं ये भी बहुत ज्यादा बड़ी हैं, तो इनमें मुझे बोलने में भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो इस बात का ख्याल रखिएगा। तो अगर हम देखेंगे कि GSDP जो gross state domestic product Jammu and Kashmir का कांस्टेंट प्राइसेस पे 2019-20 के फाइनेंशियल ईयर में था, वो कितना था? One crore nineteen lakh four thousand two hundred ninety lakhs. समझ आ रही है आपको?
तो अब हर एक को मैं तो पढ़ूंगा नहीं, मैं सिर्फ आपको बताऊंगा कि ग्रोथ कितनी हुई है, क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है। ये जो फिगर्स हैं ये आप आइडिया के लिए थोड़ा सा आप दिमाग में बिठा सकते हो, इतना ही काम है इनका। ऐसा कोई क्वेश्चन आपसे नहीं पूछने वाला कि कितनी जीडीपी वगैरह रही है। तो हम देख सकते हैं कि 2019-20 से लेके 2020-21 में जो ग्रोथ हुई है वो हुई है जीडीपी में 5.3%, मतलब जितनी जीडीपी 2019-20 में थी उसमें ऐड हुआ है 5.3% उसी जीडीपी का, तो वो जीडीपी हुई है 2020-21 की जीडीपी। ठीक है, ये कांस्टेंट प्राइसेस पे था। और अगर हम करंट प्राइसेस की बात करें तो उसमें भी एडिशन हुई है और ग्रोथ कितनी हुई है 3.46%। 3.46 कभी भी नहीं पढ़ना, ये गलत होता है, 3.46। ठीक है, उसके बाद अगर हम पर कैपिटा इनकम की बात करें या per capita gross domestic product या नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो पर कैपिटा GSDP तो मुझे कहीं नहीं मिला। हाँ, पर कैपिटा एनएसडीपी मिला, net state domestic product. Net state domestic product क्या होता है? जब ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट से हम depreciation on capital goods minus करेंगे हमें मिलता है नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो उसके हिसाब से पर कैपिटा इनकम निकाली गई है आरबीआई की जो रिपोर्ट है उसमें, तो उसी को मैं लेके यहां पे आया हूं। तो अगर हम पर कैपिटा इनकम की बात करें तो आप देखिए ग्रोथ माइनस में है, per capita income as per net state domestic product. ठीक है, 2019-20 में 70,000 पर कैपिटा इनकम थी और 70,000 रुपीज है यहाँ पे, लाख वगैरह कुछ नहीं, 70,000 रुपीज। ठीक है, मतलब एक बंदा ऑन एवरेज 70,000 रुपीज कमाता है। ये ऑब्वियसली प्योर पिक्चर आपको सही पिक्चर तो नहीं दिखाता, ये एक एवरेज दिखाता है। और यही पर कैपिटा इनकम कम हो गई 2020-21 में, है ना। ऑब्वियसली हमें पता है रीजंस क्या हैं, बहुत ज़्यादा रीजंस हैं, उसमें से कोविड वगैरह भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया उसने इसमें। तो आप देख सकते हैं माइनस में चला गया ये, लेकिन कांस्टेंट प्राइसेस पे याद रखना। और अगर हम करंट प्राइसेस की बात करें उसमें अगर देखा जाए तो उसके हिसाब से जो है वो ग्रोथ हुई है, जो पर कैपिटा इनकम जो है वो इंक्रीज हुई है, 1,02,000 से 1,04,000 पहुंच गई है, जो लगभग 2% की ग्रोथ हुई है। अगर आप कंपैरिजन में देखना चाहेंगे तो गोवा की जो per capita net state domestic product आता है वो लगभग 4 लाख के करीब आता है। तो आप देख सकते हैं कि jammu and kashmir स्टेट जो है वो कितनी एक गरीब स्टेट है। समझ आ गया आपको यहाँ पे। तो अब हम आगे बढ़ेंगे और सेक्टर वाइज देखेंगे jammu and kashmir की इकोनॉमी को। यहाँ पे आपको मैं एक जल्दी से इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जो आपके सिलेबस में अकाउंटेंसी का हिस्सा है उसका लगभग हमने 40 टू 50% सिलेबस जो है वो अपने चैनल पे कंप्लीट किया हुआ है। और अकाउंटेंसी के रिलेटेड हमने दो स्पेशल सीरीज तैयार की हैं जो mcqs के रिलेटेड है। एक है टॉप 100 क्वेश्चंस इन अकाउंटेंसी, दूसरी है 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इन अकाउंटेंसी। इनमें हमने 200 mcqs काफ़ी डिटेल में डिस्कस किए हुए हैं और इस ओरिएंटेशन से डिस्कस किए हुए हैं ताकि आपको इन डेप्थ नॉलेज मिले, वास्ट नॉलेज मिले और आपको एग्जाम में mcqs को सॉल्व करने में काफ़ी हेल्प मिले। ठीक है, तो आप इन वीडियोस को ज़रूर चेकआउट कीजिए, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मुझे उम्मीद है आप इनको ज़रूर पसंद करेंगे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
अब हम पढ़ेंगे jammu and kashmir UT के सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर को, जो है एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स या एलाइड एक्टिविटीज भी जिनको हम बोल सकते हैं। तो एग्रीकल्चर क्या होता है? देखिए एग्रीकल्चर क्या होता है, एग्रीकल्चर होता है ज़मीन को कल्टीवेट करना, किस लिए? ताकि क्रॉप्स को प्रोड्यूस किया जाए। लेकिन सिर्फ इतना ही मतलब नहीं होता, इसके साथ डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स भी होता है और पास्टरल फार्मिंग भी होता है। इसमें पास्टरल फार्मिंग मतलब शीप्स वगैरह रखना, ये सारा एग्रीकल्चर में आता है। इसी में सेरिकल्चर भी आता है, जो एलाइड सेक्टर्स है इसमें सेरिकल्चर भी आता है, इसी में हॉर्टिकल्चर भी आता है, ठीक है। तो ये सारा जो होता है एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स होते हैं। तो जैसे हमने पीछे देखा, हमें आइडिया मिल गया है कि jammu and kashmir UT जो है वो प्रीडोमिनेंटली एक एग्रेरियन इकोनॉमी है, मतलब इसमें सबसे ज्यादा जो लोग हैं वो डिपेंडेंट एग्रीकल्चर पे हैं, है ना। Nearly 70% of population is directly और indirectly dependent on agriculture sector for its livelihood. ठीक, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, ये मैंने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से लिया हुआ है, ये लेटेस्ट डेटा है, उनके हिसाब से आप देखिए जो प्रोविजनल पॉपुलेशन दी है उन्होंने वो 2020 की दी है, तो ये लगभग नया डेटा है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आप देखिए जम्मू डिवीजन में भी जो पॉपुलेशन है वो एंगेज्ड है एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर में कितनी, 70%, है ना, और कश्मीर डिवीजन में 71%, तो टोटल ऑब्वियसली 70.5 हो जाता है, है ना। तो मतलब लगभग 70% जो है jammu and kashmir की टोटल पॉपुलेशन वो एग्रीकल्चर पे ही डिपेंडेंट है फॉर इट्स लाइवलीहुड। और GSDP में कंट्रीब्यूशन जैसे हमने पीछे भी देखा वो लगभग 15% है सिर्फ, ये ख्याल रखना इस बात का। तो जो यूटी है वो बेसिकली मोनोक्रॉप्ड यूटी है, मतलब क्या है, इसमें जो मेजॉरिटी ऑफ एरिया है उसमें एक ही फसल एक साल में उगाई जाती है, दो फसलें या दो से ज्यादा खासकर जम्मू के जो प्लेन्स है वहां पे उगाई जाती हैं। और रेन फेड इकोनॉमी है, मतलब यहाँ पे इरिगेशन काफी कम है। आप देखिए सिर्फ 46% जो एरिया है टोटल कल्टीवेटेड लैंड जहां पे फसलें उगाई जाती है एक्चुअल में, उसका 46% सिर्फ जो है वो इरिगेटेड है, मतलब कैनाल्स वगैरह से इरिगेटेड है, ठीक है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे टोटल इरिगेटेड एरिया कितना है, 32% जम्मू का और 61% कश्मीर का, जिसकी एवरेज टोटल निकलती है कितनी, 46%। jammu and kashmir के फार्मर्स जो हैं उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है as marginal farmers. Marginal farmer मतलब जो बहुत छोटे फार्मर्स होते हैं, जिनके पास land holding, agricultural land holding जो होती है वो काफी कम होती है। आप देखिए एग्रीकल्चर सेंसस जो हुआ था 2015-16 में, उसके हिसाब से 0.55 हेक्टेयर सिर्फ एवरेज में लैंड होल्डिंग है jammu and kashmir के फार्मर्स के पास, जो लगभग 217 मरले आता है, वो एरिया है एक फार्मर के पास, जो बहुत ही कम होता है। कंपैरिजन में अगर आप देखोगे तो नागालैंड में लैंड होल्डिंग 5 हेक्टेयर की आती है, और लेकिन अगर केरला में देखोगे तो वहां पे सिर्फ 0.18, तो केरला में तो बहुत ही ज्यादा कम है, ठीक है। तो jammu and kashmir में कितना है, 0.55 हेक्टेयर लैंड होल्डिंग है, एवरेज लैंड होल्डिंग।
लेकिन इसके साथ एक बहुत अच्छी खबर भी है, और वो बहुत अच्छी खबर क्या है कि रिसेंटली एक मीटिंग वगैरह हुई थी ऑफिशियल्स की, तो उनमें क्या बताया गया है कि नीति आयोग की एक रिपोर्ट के हिसाब से jammu and kashmir जो है थर्ड रैंक होल्ड करता है किसमें, monthly income to agricultural households, मतलब एग्रीकल्चर वाले जो लोग हैं उनको जो इनकम मिलती है वो सबसे ज्यादा तीसरे नंबर पे कहां पे मिलती है, jammu and kashmir में। और fifth best performing UT in agriculture and allied sectors, पांचवी बेस्ट परफॉर्मिंग यूटी है। आप ये जो डेटा है ये मैंने कहाँ से लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ग्रेटर कश्मीर में आया था ये, 8 दिसंबर 2021 की न्यूज़पेपर में ये आया था। आप अगर देखना चाहते हो, क्रॉस चेक करना चाहते हो, आप वहाँ पे पढ़ सकते हो। और यहाँ पे बाकी भी डेटा दिया हुआ है कि नंबर ऑफ फार्मिंग फैमिलीज कितनी है, टोटल हेक्टेयर में एरिया कितना है, ग्रॉस कल्टिवेटेड एरिया कितना है, ये आप सारा अच्छी तरह देख सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम जम्मू कश्मीर की मेन क्रॉप्स की बात करें तो यहाँ पे तीन मेन क्रॉप्स है, राइस, वीट और मेज़। और हमें पता है जम्मू कश्मीर में दो रीजन्स हैं, एक जम्मू और एक कश्मीर, और दोनों रीजन्स में क्या है कि डिस्टिंक्ट ज्योग्राफी है, मतलब ज्योग्राफी भी डिफरेंट है और एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स भी डिफरेंट है। जैसे अगर हम जम्मू की बात करें तो वहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ एरिया में क्या है कि सब ट्रॉपिकल एग्रो क्लाइमेटिक जोन है। वैसे ही उसके बाद कुछ रीजन आता है उसमें जो है वो इंटरमीडिएट एग्रो क्लाइमेटिक जोन है। और उसके बाद कश्मीर वैली में, ज़्यादातर कश्मीर वैली में क्या है वहाँ पे टेम्परेट एग्रो क्लाइमेटिक जोन है। इनको फर्दर सब डिवाइड किया जा सकता है, लेकिन वहाँ पे हम डिटेल में ज़्यादा नहीं जाएंगे। तो इसी पे ये दो जो चीज़ें हैं, और भी चीज़ें हैं लेकिन दो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ज्योग्राफिकल आउटलुक, ज्योग्राफिकल कंडीशन और एग्रो क्लाइमेटिक जोन, इस पे डिपेंड करता है कि किसी एक जगह पे, किसी पर्टिकुलर जगह पे क्रॉपिंग पैटर्न क्या होगा और प्रोडक्टिविटी ऑफ क्रॉप्स क्या होगी। प्रोडक्टिविटी आगे मैं बताता हूं क्या होता है। तो अगर हम कश्मीर की बात करें तो पैडी यानी राइस वहां पे मेन क्रॉप है और उसके बाद maize, oil seed, pulses etcetera आते हैं। और जम्मू रीजन की अगर हम बात करें तो वहां पे वीट सबसे ज्यादा उगाया जाता है, उसके बाद मेज, पैडी एटसेट्रा उगाया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये डेटा है ये मैंने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की वेबसाइट से लिया हुआ है। तो यहाँ पे हमें पता चलेगा कि क्या कितना उगाया जाता है, कौन सी फसल कितनी उगाई जाती है। ये रिलेटिवली रिसेंट डेटा है, ठीक है। तो अगर हम पैडी की बात करें तो आप देखिए पैडी में जो जम्मू में और कश्मीर में हेक्टरेज है, मतलब कितना एरिया इसमें लगता है, उसमें काफी कम डिफरेंस है। One lakh fifty three thousand thirty hectare जो है वो जम्मू डिवीजन में पैडी के लिए इस्तेमाल किया जाता है और one lakh forty one thousand three hundred forty hectare जो है वो कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, कश्मीर डिवीजन में। लेकिन आप ख्याल रखें कि प्रोडक्शन कितनी हो रही है। देखिए जम्मू डिवीजन में जो प्रोडक्शन है वो three lakh sixty six thousand four hundred fifty three metric ton है सिर्फ, as compare to Kashmir division. Kashmir division में लगभग 10 लाख मैट्रिक टन की प्रोडक्शन होती है पैडी की।
समझ आ रही है आपको? तो प्रोडक्टिविटी कहां पे ज्यादा होती? प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या है? क्विंटल्स पर हेक्टेयर, मतलब एक हेक्टेयर जमीन में आप कितने क्विंटल्स जो कोई फसल है उसको प्रोड्यूस कर सकते हो। तो जम्मू की अगर हम बात करें तो वहां पे प्रोडक्टिविटी काफी कम है, सिर्फ 23.946 क्विंटल्स जो है वो पर हेक्टेयर पैदावार होती है। लेकिन कश्मीर में देखो आप लगभग 70 क्विंटल जो है वो पर हेक्टेयर पैडी पैदा होती है। इसका मतलब क्या है कि कश्मीर डिवीजन में बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी है इसकी राइस की, और मैंने ये कहीं पढ़ा है कि ये सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्टिविटी है राइस की वो कश्मीर डिवीजन में ही है पूरे इंडिया में। उसके बाद अगर हम वीट की बात करें, वीट का एरिया भी जम्मू में बहुत ज़्यादा है, two lakh forty two thousand six hundred fifty five hectares का, और कश्मीर में तो बहुत ही कम है, ट्वेल्व थाउजेंड हेक्टेयर के आसपास। Four lakh eighty six thousand nine hundred forty four metric ton जो वीट है उसकी प्रोडक्शन होती है हर साल जम्मू डिवीजन में, लेकिन कश्मीर डिवीजन में बहुत ही कम है। लेकिन प्रोडक्टिविटी की अगर बात करें तो प्रोडक्टिविटी के मामले में भी कश्मीर आगे है वीट के मामले में। समझ आया आपको? उसके बाद मेज़ की बात करें तो मेज़ में भी आप देख सकते हैं एरिया भी बहुत ज़्यादा जम्मू का जो है वो मेज़ में इस्तेमाल किया जाता है मेज़ की प्रोडक्शन के लिए, और ऑब्वियसली प्रोडक्शन भी काफ़ी ज़्यादा निकलेगी, लेकिन प्रोडक्टिविटी फिर भी कश्मीर में ही ज़्यादा है इसकी भी, मेज़ की भी। उसके बाद आप पल्सेस भी देख सकते हैं, उसके बाद ऑयल सीड्स भी देख सकते हैं। ऑयल सीड में देखिए कश्मीर कितना आगे है जम्मू डिवीजन से, ठीक है, और प्रोडक्टिविटी के मामले में भी बहुत ज़्यादा है। तो ये था थोड़ा सा आइडिया कि कौन सी फसल कहाँ पे कितनी ज़्यादा उगती है, इसको आप थोड़ा मोटा मोटा याद रख सकते हैं, ठीक है। तो चले हम आगे बढ़ते हैं और सैफरन के बारे में बात करते हैं। तो अगर हम economy of Jammu and Kashmir union territory की बात करें और उसमें सैफरन का जिक्र ना करें तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। सैफरन क्या है? सैफरन एक स्पाइस है, है ना, जो कश्मीर में, इंडिया में अगर देखा जाए तो कश्मीर में पैदावार जिसकी सबसे ज्यादा होती है। तो सैफरन जो है उसका जो साइंटिफिक नेम है वो है क्रोकस सेटिवस, और इसको केसर, कोंग, जाफरान के नाम से भी जाना जाता है। jammu and kashmir के एग्रीकल्चर को इंटरनेशनल आइडेंटिटी मिली है। किस वजह से? क्योंकि ये world's high quality of saffron पैदा करता है और जो पैदावार होती है वो सबसे ज्यादा पुलवामा और बडगाम डिस्ट्रिक्ट में होती है। लगभग 98% का एरिया जो इस क्रॉप के लिए इस्तेमाल किया जाता है सैफरन के लिए, वो कश्मीर प्रोविंस में ही है। और जम्मू डिवीजन में सिर्फ एक जगह डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ में थोड़ा सा सैफरन जो है वो उगाया जाता है। और जो systematic geography of Jammu and Kashmir है माजिद हुसैन की बुक, उसके अकॉर्डिंग भद्रवाह में भी थोड़ा थोड़ा सैफरन कहीं पे उगाया जाता है, लेकिन बाकी सोर्सेज में मुझे ऐसा नहीं मिला। लेकिन जो माजिद हुसैन की बुक है काफ़ी ऑथेंटिक बुक है, तो उसमें भद्रवाह का जिक्र भी था। तो यूटी जो है वो पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा सैफरन जो है वो प्रोड्यूस करती है। हम बोल सकते हैं कि सिर्फ jammu and kashmir UT में ही, और jammu and kashmir UT में भी कश्मीर में ही जो 98% प्रोडक्शन है वो वहीं पे हो जाती है।
तो सैफरन क्या है? ये वर्ल्ड्स मोस्ट एक्सपेंसिव स्पाइस है, जैसे मैंने कहा। और अगर इसकी क्वालिटी अच्छी हो, क्वालिटी अच्छी होने का मतलब इसमें क्रोसिन का कंटेंट ज़्यादा हो, क्योंकि इसी से क्रोसिन जो कंटेंट है, केमिकल है, उसी से इसकी वैल्यू बढ़ती है। अगर वो इसमें अच्छी तरह पाया जाए, उसकी क्वालिटी अच्छी हो, तो लगभग चार साढ़े चार लैक्स पर केजी तक ये बिक सकता है, इतना महंगा है, वर्ल्ड्स मोस्ट एक्सपेंसिव स्पाइस। और ये बहुत कामों में आता है, जैसे ट्रेडिशनल मेडिसिन में भी आ, काम आता है, फैब्रिक डाई के लिए भी लगता है, और उसके बाद ये परफ्यूमरी के काम भी आता है, मतलब परफ्यूम बनाने के काम भी आता है। इंडिया में रिलीजियस पर्पसेस के लिए भी इस्तेमाल होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है कुजीन का भी, जैसे पर्शियन मतलब Iranian cuisine, Indian, European cuisine का एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हिस्सा है और भी इसके बहुत ज़्यादा यूजेस हैं। लेकिन अगर हम प्रेजेंट ट्रेंड की बात करें तो ये जो प्रोडक्शन है और प्रोडक्टिविटी है सैफरन की, वो कम होती जा रही है। अगर हम देखें तो 5707 हेक्टेयर का एरिया जो था वो लगभग 1997 में इतने एरिया में इसकी प्रोडक्शन होती थी, लेकिन 2021 तक पहुंचते पहुंचते वो सिर्फ 3674 हेक्टेयर रह गया है। थोड़ी सी इंप्रूवमेंट हुई है 2021 में, जिसके बारे में हम थोड़ा आगे पढ़ेंगे, वो सैफरन मिशन और जीआई टैग की वजह से हुआ है। तो जैसे मैंने कहा कि एक तो प्रोडक्शन भी कम हुई है और प्रोडक्टिविटी भी कम हुई है। प्रोडक्टिविटी आपको मैंने पहले समझाया कि पर हेक्टेयर कितनी पैदावार होती है किसी फसल की। पहले जो होता था वो 3.13 केजी पर हेक्टेयर की पैदावार होती थी, लेकिन अब सिर्फ 2.5 केजी पर हेक्टेयर की पैदावार होती है। तो इतनी कमी आई है इसमें। और इस बात का ख्याल रखना कि लगभग 5% एम्प्लॉयमेंट जो है वो कश्मीर में, खासकर रूरल एरियाज में, यही सैफरान की जो कल्टीवेशन होती है, सैफरान का एग्रीकल्चर जो है वो प्रोवाइड करता है 5% के आसपास। तो क्या हुआ कि 2020 में ये सैफरान का जो इसकी प्रोडक्शन जो है उसको देखते हुए कि ये डिक्लाइन में जा रही है, government of Jammu and Kashmir ने क्या किया कि सर्टिफिकेट ऑफ जियोग्राफिकल इंडिकेशन दे दिया सैफरन को जो कश्मीर में उगाया जाता है। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि इसको एक पहचान मिलेगी, इसका ओरिजिन और इसकी रेपुटेशन जो है कश्मीर से रिलेटेड जो है वो इसको पहचान मिलेगी। इसका ओरिजिन की वजह से जो इसमें पहचान बनती है, इसमें क्वालिटी आती है, इसमें रेपुटेशन आती है, वो इसका बनेगा और उसकी वजह से ये एक्सपोर्ट मार्केट में भी ज़्यादा हो जाएगा, इंडिया में भी ज़्यादा बिकेगा जो उम्मीद की जा रही है, और बेस्ट रेम्यूनरेटिव प्राइस मिलेगा जो फार्मर्स हैं, सैफरान के फार्मर्स हैं उनको। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे और हम पढ़ेंगे नेशनल सैफरन मिशन के बारे में। अब हम बात करेंगे नेशनल सैफरन मिशन की। नेशनल सैफरन मिशन जो था वो ministry of agriculture and cooperation government of India ने लॉन्च किया था 2010-11 के फाइनेंशियल ईयर में। और किस लिए लॉन्च किया गया था? ताकि सैफरन की प्रोडक्शन को बूस्ट मिले और जो लॉसेस सफ़र किए हैं सैफरन ग्रोअर्स ने, उनके लॉसेस को मिटिगेट किया जाए, मतलब उनकी भरपाई किसी तरह हो जाए। और ये जो मिशन था ये राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के तहत लॉन्च किया गया था और इसकी जो प्रोजेक्ट कॉस्ट होने वाली थी वो 400 करोड़ की होने वाली थी।
तो इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं आप देख सकते हैं, इसके बहुत से ऑब्जेक्टिव्स हैं। पहला ऑब्वियसली क्या होगा कि प्रोडक्टिविटी सैफरान की बढ़ाई जाए। प्रोडक्टिविटी से मतलब क्या है कि कम हेक्टेरेज में ज़्यादा प्रोडक्शन हो, है ना। और उसके बाद क्वालिटी इसकी बढ़ाई जाए, उसके बाद रिसर्च वगैरह इसमें की जाए और इसके लिए ऑर्गेनाइज्ड मार्केट पैदा किया जाए, सैफरन की प्राइस जो है वो क्वालिटी के बेसिस पे हो, और उसके बाद ट्रांजैक्शन जो हो वो डायरेक्टली हो between growers, traders, exporter and industrial agencies, मतलब मिडल मैन कोई ना रहे। वो नेशनल सैफरन मिशन का एक मिशन था, ऑब्जेक्टिव था। जब ये मिशन स्टार्ट हुआ था तो तब इसका पीरियड था नौ साल, ठीक है। ये जो 2010-2020 लिखा हुआ है ये 2010-2011 का फाइनेंशियल ईयर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। लेकिन 2020 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस मिशन को फिर से रिवाइव किया और इसमें एक और एडिशन की। इसमें क्या एडिशन की कि सैफरन को कोशिश की जाए कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी उगाया जाए। पहले जो था ये नेशनल सैफरन मिशन सिर्फ jammu and kashmir में लागू किया गया था, लेकिन फिर 2020 में जब इसको एक्सटेंड किया गया तो इसको north east part of country, मतलब नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी एक दो जगह पे ट्रायल बेसिस पे लगाया गया, ठीक है। तो इसमें क्या प्लान था कि टोटल 3715 हेक्टेरेज ऑफ सैफरन का जो एरिया होता है, मतलब जो जमीन होती है जहां पे सैफरन उगाया जाता है, उसका 3715 हेक्टेयर जो है उसको रिजुविनेट किया जाए। और पहले फेज में क्या हुआ कि 2578.75 हेक्टेयर जो जमीन है, जो लैंड है, वो रिजुविनेट हो गई। और इसी जो नेशनल सैफरन मिशन जो है उसी के अंडर एक सेंटर बनाया गया, उसका नाम क्या था? India international Kashmir saffron trading centre. अब यहां से आपको थोड़ा पता चल गया होगा कि यह सेंटर किस लिए बनाया गया है, कि जो कश्मीर में सैफरन उगाया जाता है उसको इंटरनेशनली और नेशनली ट्रेड किया जाए, है ना, बेचा और खरीदा जाए, इसलिए उसको बनाया गया था। और इसको कौन रन करता है? इसको department of agriculture Kashmir run करता है। और ये कहां पे बनाया गया है? डुसू पामपोर, जो पुलवामा में आता है। तो इससे क्या होगा, इस सेंटर से क्या होने वाला है कि इस सेंटर से ही जो, जो jammu and kashmir की यूटी की इकोनॉमी है उसमें जो सैफरन का कंट्रीब्यूशन होती है वो बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि सैफरन जो है वो इसी के तहत बेचा भी जाएगा, ग्रेड भी किया जाएगा। ग्रेड मतलब जो सैफरन की क्वालिटी है उस हिसाब से उसको ग्रेड किया जाएगा, जो बहुत अच्छा है उसको एक ग्रेड में रखा जाएगा और जो दूसरा है उसको जो उससे मतलब कम क्वालिटी का है उसको दूसरी ग्रेड में रखा जाएगा, और उसी हिसाब से इसकी प्राइस जो फिक्स की जाएगी और एक्सपोर्ट भी यहीं से वो होगा। अब हम आगे जाएंगे और बाकी जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड स्कीम्स हैं jammu and kashmir में उनके बारे में पढ़ेंगे।
अब हम पढ़ेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर से जो रिलेटेड Schemes हैं उनके बारे में, जो इंपॉर्टेंट Schemes हैं। और सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट स्कीम है वो है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, ठीक है। और ये जो स्कीम है एक स्टेट प्लान है जो jammu and kashmir में 2008 के बाद इंप्लीमेंट की गई थी और ये एक अम्ब्रेला स्कीम है। अम्ब्रेला मतलब अम्ब्रेला स्कीम वो स्कीम होती है जिसके अंडर बहुत सी Schemes आती हैं, जैसे हमने पीछे देखा नेशनल सैफरन मिशन भी इसी के अंडर आता है। और ये किस लिए बनाई गई थी? ताकि हॉलिस्टिक डेवलपमेंट हो एग्रीकल्चर की और एलाइड सेक्टर की, जो एग्रीकल्चर से एलाइड सेक्टर है जो हमने पीछे पढ़ा, आपको पता है। अब हॉलिस्टिक डेवलपमेंट मतलब हर एंगल से, हर तरफ से एग्रीकल्चर और उसकी एलाइड सेक्टर की जो है डेवलपमेंट अच्छी तरह हो। और इसमें क्या होता है कि स्टेट और यूटीज को अलाउ किया जाता है कि वो अपने प्लान जो उन्होंने बनाया है डिस्ट्रिक्ट प्लान, उसके अकॉर्डिंग जो है वो वो काम, वो डेवलपमेंट एक्टिविटीज प्लान करे और उनको चुने जो उनको लगता है कि उनको एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटीज में डेवलपमेंट के लिए जरूरी हैं। ये स्टेट और यूटीज को ही अलाउ करता है, उन्हीं को ऑटोनॉमी देता है और जो फंडिंग होती है फिर उसके लिए वो सेंटर करता है। इस स्कीम को रिस्ट्रक्चर किया गया था राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, remunerative approach for agriculture and allied sector rejuvenation, जिसका शॉर्ट फॉर्म फिर रफ्तार हो गया। और ये कब रिस्ट्रक्चर किया गया था? 2017-2018 के फाइनेंशियल ईयर में। और jammu and kashmir में ये फिर जो रिस्ट्रक्चर्ड स्कीम है वो कब इंप्लीमेंट की गई? 2018-2019 के फाइनेंशियल ईयर में। तो इस स्कीम में देखो क्या था, इस स्कीम में स्टार्टिंग में ये रखा गया था कि हर साल 4% की ग्रोथ हो एग्रीकल्चर की, ठीक है। तो इसमें कौन-कौन से सेक्टर इसमें कवर हैं? प्री हार्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब हार्वेस्टिंग से पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर लगता है एग्रीकल्चर में, जो मशीनरी वगैरह लगती है, post harvest infrastructure, value addition linked production, innovation और एग्री एंटरप्रेन्योर डेवलपमेंट, मतलब जो एग्रीकल्चर में कोई एंटरप्रेन्योर है जो नया अपना कोई बिजनेस, कोई प्लांट स्टार्ट करना चाहता है, उसके लिए डेवलपमेंट के लिए भी इसमें फंडिंग होती है। और यूनियन टेरिटरीज के लिए जो पूरी इस स्कीम के तहत फंडिंग आती है वो 100% सेंटर से आती है और स्टेट से शायद मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, 60 और 40 है, मतलब 60 सेंटर देगा और स्टेट्स जो है वो 40% फंडिंग करेंगी इसके लिए। इसमें क्या किया जाता है कि जो स्टेट्स हैं या यूटीज हैं उनको इंसेंटिवाइज किया जाता है, मतलब उनको फायदे दिए जाते हैं ताकि वो क्या करें, वो कोशिश करेगी कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट हो जाए एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर में, लोगों की इन्वेस्टमेंट हो जाए एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर में। और इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, जैसे मैंने ऊपर भी थोड़ा सा कहा कि ये फ्लेक्सिबिलिटी देता है और ऑटोनॉमी देता है हर एक स्टेट को और यूटी को, ताकि वो सेलेक्ट करे, प्लान करे, एग्जीक्यूट करे और प्रोग्राम वगैरह बनाए। किस लिए? ताकि जो उनकी लोकल नीड्स हैं, लोकल प्रायोरिटीज हैं और लोकल एग्रो क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट्स हैं, उनके हिसाब से डेवलपमेंट एक्टिविटीज को प्लान करे और उनको इंप्लीमेंट करे। सेंटर से कोई इसमें प्लान नहीं आता है, ये खुद स्टेट और यूटीज बनाती हैं अपनी नीड्स के हिसाब से, प्रायोरिटीज के हिसाब से, अपने क्लाइमेट के हिसाब से, और उसको इंप्लीमेंट करने के लिए यूटीज के केस में पूरी 100% फंडिंग जो है वो सेंटर करता है। ठीक है, उसके बाद आती है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। सिंचाई का मतलब होता है इरिगेशन, और इस स्कीम का क्या मकसद है? To ensure access to some means of protective irrigation to all agricultural farms in the country. मतलब क्या है कि जितने भी एग्रीकल्चरल फार्म है कंट्री में, उनको किसी ना किसी तरीके से जो मींस ऑफ इरिगेशन है वो पहुंचाया जाए। और इसके दो कंपोनेंट्स है, एक है हर खेत को पानी, और उसकी वजह से क्या होना चाहिए, पर ड्रॉप मोर क्रॉप। मतलब क्या है कि फसल की जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़नी चाहिए, और उससे क्या होना चाहिए ताकि रूरल प्रॉस्पेरिटी बढ़े, मतलब रूरल एरियाज जो हैं उनमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। तो अगर जम्मू कश्मीर की हम बात करें तो उसमें क्या हुआ कि श्रीनगर में मीटिंग हुई जून 2021 में, किसकी? स्टेट लेवल सैंक्शनिंग कमेटी की, और उन्होंने इस प्लान को अप्रूव किया 2021-2022 फाइनेंशियल ईयर के लिए, और कितना पैसा अप्रूव किया? रुपीज 437.46 करोड़ रुपीज। और हर खेत का पानी जो कंपोनेंट है इसमें, उसके अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटी प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं इरिगेशन के त्राल में और राजपुरा में, और जिनका ये है मकसद कि वो जल्दी से जल्दी, मतलब इसी साल में वो कंप्लीट हो जाए। ठीक, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्कीम है वो है national mission for sustainable agriculture. Sustainable agriculture का क्या मतलब है कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज वैसी की जाए कि एनवायरनमेंट को कोई बुरा असर ना पड़े, सस्टेनेबिलिटी बरकरार रहे एनवायरनमेंट की। ठीक है, तो ये जो नमसा है ये jammu and kashmir UT में कब लॉन्च किया गया था? jammu and kashmir तब स्टेट हुआ करती थी 2014-15 के फाइनेंशियल ईयर में, और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि एनहांसिंग एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी, मतलब जो एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी है, पर हेक्टेयर जितनी फसल उगती है उसको इंक्रीज किया जाए, है ना। और किन एरियाज में? स्पेशली उन एरियाज में जहां पे मैन मेड जो इरिगेशन के तरीके हैं उनमें नहीं, बल्कि रेन फेड एरियाज में जहां पे एग्रीकल्चर डिपेंड करता है रेन पे ही। ठीक, और फोकस किस पे किया जाएगा? Integrated farming, water use efficiency, पानी को सही से इस्तेमाल करना, सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट और रिसोर्स कंजर्वेशन को सिनर्जाइज करके। ठीक है, इन चीजों को इस्तेमाल करके कोशिश की जाएगी कि एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो लेकिन सस्टेनेबली। ठीक, तो इस स्कीम के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? To make agriculture more productive, जैसे मैंने पहले ही कहा कि एग्रीकल्चर को प्रोडक्टिव बनाना है, सस्टेनेबल बनाना है कि एनवायरनमेंट पे ज्यादा असर ना पड़े, रिम्यूनरेटिव बनाना है कि इससे अच्छी खासी फार्मर्स को कमाई हो, और क्लाइमेट रेजिलिएंट बनाना है। मतलब क्या है कि क्लाइमेट का हमारे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज पे ज्यादा असर नहीं पड़ना चाहिए। क्लाइमेट रेजिलिएंट, जो क्लाइमेट की चेंजिंग कंडीशन को बर्दाश्त कर पाए, वैसे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज करनी है। By promoting location specific integrated और कंपोजिट फार्मिंग सिस्टम, मतलब लोकेशन स्पेसिफिक, किसी एक जगह पे आप कैसे फार्मिंग करोगे, कैसे एग्रीकल्चर करोगे, वो उसी लोकेशन पे डिपेंड करेगा। समझ आई आपको? उसके बाद to conserve natural resources through appropriate soil and moisture conservation measures. उसके बाद to adopt comprehensive soil health management, soil की जो हेल्थ मैनेजमेंट है उसको भी अच्छी तरीके से किया जाए based on soil fertility map, मतलब ये जो सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट है वो हफाजार्ड नहीं होनी चाहिए, वो सही फैक्ट्स पे बेस्ड होनी चाहिए, सॉइल फर्टिलिटी मैप्स पे बेस्ड होनी चाहिए, सॉइल टेस्ट बेस्ड होने चाहिए, application of micro and macro nutrients उसमें क्या है कितने हैं वो देखने चाहिए, और judicious use of fertiliser. Judicious use मतलब सही से ज्यादा नहीं इस्तेमाल करना, ना ही कम इस्तेमाल करना, सही ऑप्टिमल इस्तेमाल करना, उसको बोलेंगे जुडिशियस। ठीक है, तो नमसा जो है इसके टोटल चार कंपोनेंट्स हैं, rain fed area development, on farm water management, soil health management and climate change and sustainable agriculture, monitoring, modelling and networking. ये इसके चार कंपोनेंट्स हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि रित्ती विलेज एक है उधमपुर में, वो पहली ऐसी पंचायत बनाई गई है, वो ऐसी पहली पंचायत है jammu and kashmir में जो इस मिशन के तहत अडॉप्ट की गई है और वहां पे ये मिशन सही से इंप्लीमेंट किया जा रहा है। क्लियर है? तो अब हम आगे बढ़ेंगे और हम पढ़ेंगे Horticulture के बारे में। अब पढ़ेंगे हम Horticulture के बारे में, और Horticulture का मतलब क्या है? The cultivation of fruit, flowers and vegetables. और हमें पता है कि jammu and kashmir की इकोनॉमी के लिए Horticulture एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स है GSDP का भी, और लाइवलीहुड, रोजगार भी, काफी बड़ी पॉपुलेशन जो है jammu and kashmir की, उसका रोजगार इसी से चलता है। जो Horticulture है वो लगभग दस हजार करोड़ एनुअल इनकम लाता है Jammu and Kashmir Union Territory में, और एट परसेंट कंट्रीब्यूट करता है ये GSDP में, gross state domestic product of Jammu and Kashmir Union Territory में। लगभग 7.5 लाख फैमिलीज या 35 लाख का टोटल पॉपुलेशन का 35 लाख जो लोग हैं, जो लगभग 27% टोटल पॉपुलेशन का बनता है, वो इसी सेक्टर के थ्रू अपनी रोजगार चलाते हैं, अपना लाइवलीहुड चलाते हैं।
और अगर हम जम्मू एंड कश्मीर में हॉर्टिकल्चर की ग्रोथ की बात करें, मतलब कल्टीवेशन ऑफ फ्रूट्स की बात करें, सिर्फ फ्रूट्स की बात हो रही है, ठीक है, तो वो 2001 में था लगभग 2.21 लाख हेक्टेयर की जमीन कल्टीवेशन ऑफ फ्रूट के लिए इस्तेमाल की जाती थी, लेकिन 2021 आने तक ये लगभग 3.33 लाख हेक्टेयर पहुंच गई। मतलब दो डेकेड्स में लगभग 1.22 लाख हेक्टेयर की बढ़ोतरी हुई है, ग्रोथ हुई है इस एरिया में, ठीक है। तो अगर हम फ्रूट्स की बात करें कि कौन-कौन से फ्रूट जो हैं वो जम्मू एंड कश्मीर में उगाए जाते हैं, तो आप देखिए apple, almonds, walnut, pears, cherries and apricot etcetera जो है वो टेम्परेट एरियाज में उगाए जाते हैं। और टेम्परेट एरियाज की सबसे बड़ी एग्जाम्पल क्या है? कश्मीर वैली, ठीक। और mango, citrus, litchi, papaya, guava etcetera जो है वो सब ट्रॉपिकल एरियाज में उगाया जाता है। और सब ट्रॉपिकल एरियाज सबसे ज्यादा कहां पे आता है? जम्मू डिवीजन में। तो जो एप्पल और वॉलनट है, सबसे इंपॉर्टेंट जो टेम्परेट फ्रूट क्रॉप है वो यही है। जो टोटल फ्रूट क्रॉप बनती है जम्मू एंड कश्मीर यूटी में, उसका 75% इसी में आता है। इसी मतलब जो सारा एरिया है वो इसी की कल्टीवेशन के लिए लगता है, एप्पल एंड वॉलनट। और टेम्परेट फ्रूट जो है, टोटल टेम्परेट फ्रूट प्रोडक्शन जो है, मतलब ये जो सब ट्रॉपिकल में बनते हैं इनके अलावा जो टेम्परेट में बनते हैं एप्पल, आलमंड्स, वॉलनट, पियर वगैरह, उसकी जो प्रोडक्शन है उसका 60% सिर्फ एप्पल और वॉलनट की ही होती है, ठीक है। इंडिया में जो एप्पल की प्रोडक्शन है वो टोटल कितनी होती है पूरे इंडिया में? 28 लाख मैट्रिक टन्स, और उसका 20 लाख मैट्रिक टन सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर में एप्पल्स प्रोड्यूस होते हैं, जो फिर एक्सपोर्ट भी होते हैं, पूरे इंडिया में भी बेचे जाते हैं। तो अब हम देखेंगे जो हॉर्टिकल्चर सेक्टर में स्कीम्स इंप्लीमेंट की गई है जम्मू एंड कश्मीर में, उनके बारे में अब हम पढ़ेंगे। तो पहली स्कीम जो हॉर्टिकल्चर सेक्टर में इंप्लीमेंट की गई है वो है मार्केट इंटरवेंशन स्कीम, और ये मार्केट इंटरवेंशन स्कीम एप्पल्स के लिए लॉन्च की गई थी। और ये कब लॉन्च की गई थी जम्मू एंड कश्मीर यूटी में? 2019 में। किस लिए इंप्लीमेंट की गई थी? ताकि जो स्टेक होल्डर्स हैं, मतलब जो एप्पल ग्रोवर्स हैं और इस बिजनेस में जो लोग हैं, उनको क्या मिले? उनको मिले वैल्यूएबल मार्केटिंग प्लेटफॉर्म, मतलब ऐसा मार्केट उनको मिले जहां पे वो अपने एप्पल्स को अच्छे तरीके से बेच सके और उनको ऑप्टिमम प्राइसेस मिले, मतलब उनको फेयर प्राइसेस वहां पे मिले। तो मार्केट प्लेटफॉर्म जो एप्पल ग्रोअर्स को प्रोवाइड किया गया वो कौन सा प्रोवाइड किया गया? मतलब प्रोक्योरमेंट ऑफ एप्पल, मतलब जो एप्पल ग्रोअर्स हैं उनसे प्रोक्योर कौन करेंगे एप्पल, उनसे खरीदेंगे कौन एप्पल, वो है national agricultural cooperative market federation limited, वो इनसे खरीदेगी थ्रू स्टेट एजेंसीज। यहां पे आप देख सकते हैं कौन कौन सी स्टेट एजेंसी है।
और वो स्टेट एजेंसी जो है वो डायरेक्टली फ्रॉम एप्पल फार्मर्स उनसे एप्पल खरीदेंगे और कोई मिडल मैन इनमें नहीं रहेगा। समझ आ रही है आपको? प्रोक्योरमेंट कौन करेगा? जो national agriculture cooperative marketing federation limited है, थ्रू स्टेट एजेंसीज, कुछ डेजिग्नेटेड स्टेट एजेंसीज हैं उनके थ्रू ये करेगा, डायरेक्टली फ्रॉम फार्मर्स, जो फार्मर हैं, एप्पल ग्रोवर हैं उनसे, और जो उनकी पेमेंट होगी वो भी किसी मिडल मैन के थ्रू नहीं होगी, बल्कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, मतलब डायरेक्ट उनके अकाउंट में पैसा चला जाएगा। और इस स्कीम के थ्रू लगभग 12 लाख मैट्रिक टन एप्पल को प्रोक्योर कर सकती है national agriculture cooperative marketing federation limited. ठीक है, आगे बढ़ते हैं और कुछ और स्कीम्स देखते हैं Horticulture सेक्टर में। नेक्स्ट Horticulture की जो स्कीम है वो है mission for integrated development of horticulture. और एम एच आई डी जो है ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? होलिस्टिक ग्रोथ ऑफ Horticulture, मतलब पूरी तरह हर एक एंगल से, हर एक तरफ से जो है ग्रोथ हो Horticulture की, Horticulture सेक्टर की। और इसमें फ्रूट्स को भी, वेजिटेबल्स को भी, roots, tuber crops, mushroom, spices, flowers, aromatic plants, coconut, cashews, cocoa और बम्बू जो है उसको कवर किया गया है। कि मतलब इस जो ये स्कीम है इसके तहत इन सब की प्रोडक्शन इंक्रीज होनी चाहिए, होलिस्टिक ग्रोथ होनी चाहिए। लेकिन जो ये एम एच आई डी है ये हर एक यूटी और हर एक स्टेट में इंप्लीमेंट होती है, एक्सेप्ट नॉर्थ ईस्ट की जो स्टेट्स है और हिमालयन स्टेट्स। नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स तो हमें पता है, और हिमालयन स्टेट्स में कौन-कौन सी स्टेट्स आती है या यूटीज आती है, आप jammu and kashmir, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। इनके लिए इसी स्कीम का एक सब स्कीम बनाई गई है जिसका नाम है horticulture mission for north east and Himalayan states. ठीक है, ये स्पेशली नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के लिए बनाई गई है और जो हिमालयन स्टेट्स हैं। jammu and kashmir में ये जो स्कीम है ये लॉन्च की गई थी 2014 में। और एम एच आई डी के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो 60% जो है डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए जो आउटले होता है, मतलब पैसा जो होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देती है। और जो बाकी स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट और हिमालयन स्टेट्स के अलावा वो देती हैं 40% शेयर। लेकिन अगर हम नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स और हिमालयन स्टेट्स की बात करें या UT of Jammu and Kashmir की बात करें, इसमें जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंट्रीब्यूशन है वो 90% है, मतलब सिर्फ 10% नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स को और Himalayan states plus Jammu and Kashmir, Himalayan state तो अब स्टेट्स होती हैं तो UT Jammu and Kashmir UT बनाई गई है तो इसको अलग से बोलना पड़ेगा ताकि आपको क्लियर हो। तो jammu and kashmir UT जो है वो भी 90% जो है वो मतलब सेंटर से उसको मिलती है इस मिशन के अकॉर्डिंग फंडिंग। और नेशनल Horticulture मिशन जो है वो mission for integrated development of horticulture का एक सब मिशन है।
उसके बाद जो नेक्स्ट मिशन है हॉर्टिकल्चर में, वो क्या है? PM formalisation of micro food processing enterprises scheme. पहले Food Processing का मतलब क्या होता है? Food Processing का मतलब होता है जो एग्रीकल्चर से हमें चीज़ें मिलती हैं, फूड मिलता है, वो डायरेक्टली खाने लायक तो नहीं होता, उसको प्रोसेस किया जाता है, बहुत तरीकों से धोया जाता है, उसको बनाया जाता है, कुछ भी किया जा सकता है, काटा जा सकता है, सफाई की जा सकती है उसकी, उससे जो फिर फूड बनता है उसको, इस प्रोसेस को बोलते हैं Food Processing. और जो छोटे-छोटे माइक्रो Food Processing प्लांट्स हैं ना, उनको फॉर्मलाइज करने के लिए अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो Food Processing के प्लांट्स हैं, छोटे-छोटे प्लांट्स हैं, उनको फॉर्मलाइज करने के लिए, उनको गवर्नमेंट की नज़र में लाने के लिए, उनको पूरे सिस्टम में लाने के लिए ये जो स्कीम है वो इंप्लीमेंट की गई है। और ये इंप्लीमेंट कब की गई थी, मतलब लॉन्च कब किया गया था इसको? 2020 में। और ये आत्मनिर्भर भारत अभियान के अकॉर्डिंग इसको इंप्लीमेंट किया गया था। और इसका मेन एम क्या था? ताकि कॉम्पिटेटिवनेस बढ़ाई जाए। कॉम्पिटेटिवनेस मतलब जब बहुत ग्रो करेंगे, अच्छी तरह ग्रो करेंगे जो माइक्रो Food Processing यूनिट हैं, तो वो आपस में कंपीट भी करेंगे ना, और जब वो कंपीट करेंगे तो वो और ग्रो होंगे, है ना, क्योंकि आप अपनी चीज तभी बेच सकते हो जब आपकी चीज अच्छी होगी। तो आप अच्छी बनाने के चक्कर में दूसरे के साथ कंपीट करोगे तो वो पूरी इकोनॉमी का भी फायदा होता है, कंज्यूमर का भी फायदा होता है, और जो खुद माइक्रो Food Processing यूनिट है उनका भी फायदा होता है। तो कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाई जाए किन में, जो इंडिविजुअल माइक्रो एंटरप्राइजेज हैं Food Processing में, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, मतलब जो अभी फॉर्मलाइज नहीं हुए हैं, समझ आई? तो इनको फॉर्मलाइज करने का लिए ये स्कीम बनाई गई है। और इनको फॉर्मलाइज कैसे किया जाएगा, इनको सिस्टम में जो ऑर्गेनाइज सिस्टम है उसको में कैसे लाया जाएगा, बाय मींस ऑफ जीएसटी, मतलब जीएसटी नंबर वगैरह इनको दिया जाएगा, उद्योग आधार वगैरह इनको दिया जाएगा, एफएसएसएआई के तहत इनको लाइसेंसिंग वगैरह दी जाएगी, और इसके बाद रजिस्ट्रेशन भी इनकी होगी, उसके बाद फाइनेंशियल असिस्टेंस भी, पैसा भी मिलेगा ताकि ये अपग्रेड कर पाएँ अपने जो Food Processing फैसिलिटीज़ है उनको, क्वालिटी इंप्रूवमेंट कर पाएँ इस फंडिंग से वो, और स्किल डेवलपमेंट की जाए इनकी ट्रेनिंग और टेक्निकल नॉलेज के थ्रू। समझ आया आपको? तो ये हमने पढ़ा पहला part of economy of Jammu and Kashmir Union Territory. अब इस स्लाइड पे और इसके बाद वाली जो स्लाइड्स है इन पे आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे। इनमें कुछ करंट इवेंट्स भी हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें अलग से भी हैं जो आपको याद रखना ज़रूरी है एग्जाम के लिए, और उनके बाद आपको mcqs भी मिलेंगे। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और यूज़फुल लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना चैनल को ना जाएं और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें और इसका सेकंड पार्ट अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।